तो Hey guys very good afternoon I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। अगर चैनल पर नए आए तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर प्रेस करना और latest notification court judgement session को देखने के लिए telegram को ज्वाइन कर लो, लिंक इज इन डिस्क्रिप्शन। तो गाइस फॉर्म GSTR 2B की आपके सामने कट ऑफ डेट आ रही है, last cut off date 28 May 2021। जी हाँ गाइस, 3B की डेट को बढ़ाया नहीं गया, ड्यू डेट को एक्सटेंड नहीं किया, बट कट ऑफ डेट इन्होंने 28 मई कर दी। 3B आपको टाइमली फाइल करनी है 20 को, बिकॉज उस केस में अगर आप नहीं टाइमली फाइल करोगे आपको इंटरेस्ट पड़ेगा, मैं आपको अभी दिखा भी दूंगा, ठीक है। तो यहां पे कट ऑफ डेट को बढ़ाने का मतलब क्या हुआ, ये क्यों किया समझो पहले बात। आपको क्रेडिट कैसे मिलेगा 3B में, उतना ही मिलेगा जितना 2B में दिखता है, ये तो कंफर्म्ड है। फॉर एग्जांपल 2B में अगर हंड्रेड रुपीज दिख रहा है तो आप हंड्रेड रुपीज क्लेम कर लोगे। अगर कुछ क्रेडिट नहीं दिख रहा, फॉर एग्जांपल आपको दस रुपए का क्रेडिट नहीं दिख रहा, तो आप दस में से कितना क्लेम करोगे, हंड्रेड का पांच परसेंट करोगे। हंड्रेड का पांच परसेंट कितना, पांच रुपए। तो मतलब दस रुपए में से पांच रुपए मैक्सिमम क्लेम कर सकते हो। कैसे निकला, दस रुपए टू बी में नहीं दिख रहा था तो हंड्रेड का पांच परसेंट किया तो कितना आया, पांच रुपए। तो मतलब दस में से मैक्सिमम पांच रुपए आप क्लेम कर सकते हो, ये रूल बात करता है। बट जो न्यू नोटिफिकेशन आई है मैं आपके साथ ऑलरेडी कवर कर चुका हूं, लिंक यहां पे लगेगा नोटिफिकेशन का, आप जाके समझ सकते हो। रूल 36 को April 21 के लिए रिलैक्स कर दिया। रिलैक्स का मतलब है क्या बोला जा रहा है कि आप April 21 की 3B को जिसकी ड्यू डेट को नहीं बढ़ाया, April 21 की 3B को जिसकी ड्यू डेट को नहीं बढ़ाया, आप उसमें 100% आईटीसी क्लेम कर सकते हो 3B में, चाहे कुछ 2B में दिख रहा है या नहीं दिख रहा, आप 100% क्रेडिट क्लेम कर सकते हो। हमारे एग्जांपल में 100 रुपया भी क्लेम कर सकते हो और 10 रुपये भी, 110 क्लेम कर सकते हो। बट जब आप मई 21 की 3B फाइल करोगे, जब आप मई 21 की 3B फाइल करोगे तो उस केस में रूल को रिलैक्स नहीं किया। मई 21 की जब आप 3B फाइल करोगे तो रूल को रिलैक्स नहीं किया, तो उस केस में आपको April और मई 21 की 2B को डाउनलोड करना पड़ेगा और दोनों को कंबाइंड रिको बनानी पड़ेगी, और जो क्रेडिट नहीं दिख रहा होगा और आपने अगर ऑलरेडी क्लेम कर लिया होगा April में तो आपको उससे रिवर्स करना पड़ेगा। हमारे एग्जाम्पल में 10 था जो नहीं दिख रहा था, 5 अगर हम क्लेम करते तो 5 एक्सेस क्लेम कर लिया तो वो रिवर्स करना पड़ेगा। ये राहत करता है रूल। तो यहां पे ये 28 मई कट ऑफ डेट कहां से निकल के आ रही है? तो गाइस आपके सामने मैंने नोटिफिकेशन की समरी ओपन की हुई है। GSTR 1 की और IFF की डेट को क्या किया था, बढ़ा दिया गया था। April 21 के लिए 1 की डेट 11 मई से बढ़ाकर 26 मई की थी। फॉर्म IFF की डेट 13 मई तक की थी, बिकॉज आपको पता है IFF ऑप्शनल तो है बट 13 मई के बाद आप फाइल नहीं कर सकते। इसकी डेट को भी बढ़ा के क्या किया था, 28 मई 21। तो इसीलिए वहां पे GSTR 2B की कट ऑफ डेट क्या आ रही है, 28 मई, कि 28 मई के बाद आपको सारा क्रेडिट दिखेगा। तो आप कहोगे सर 3B की डेट तो बढ़ाई नहीं है तो हमें तो लॉस हो जाएगा, तो इसीलिए उन्होंने रूल 36 को क्या कर दिया, रिलैक्स कर दिया कि ताकि आपको क्रेडिट क्लेम करने में कोई दिक्कत ना हो। ये आपके सामने 3B की डेट भी आ रही है, नोटिफिकेशन नंबर 8 और 9 बात करते थे। अगर आप मंथली 3B फाइल करते हो और अगर मार्च और April 21 की बात करता हूं तो April की बात करता हूं, अगर 5 करोड़ से ज्यादा या 5 करोड़ तक है तो आपके लिए डेट 20 मई ही है, ड्यू डेट को नहीं बढ़ाया।
सिर्फ डेट को एक्सटेंड किया लेट फी के वेवर के लिए कि 4 जून तक फाइल कर दो अगर 5 करोड़ से ज्यादा है, और 19 जून तक फाइल कर सकते हो अगर 5 करोड़ तक है, तो लेट फीस नहीं पड़ेगी। समझ में आ रहा है कि 5 करोड़ से ज्यादा है, 20 में ड्यू डेट है, 4 जून तक करोगे फाइल तो लेट फीस नहीं पड़ेगी, बट इंटरेस्ट तो पड़ेगा ना, इंटरेस्ट तो पड़ेगा। और डेट को नहीं बढ़ाया ड्यू डेट को, बट कट ऑफ डेट अगर आप GSTR 2B की देखते हो तो वो आपको बता रहा है, क्यों? क्योंकि रूल 36 को रिलैक्स किया गया। तो आप समझ लो रूल 36 को रिलैक्स किया, इसीलिए कट ऑफ डेट को बढ़ाया गया, वरना उसे ना बढ़ाते, वरना डेट आपकी सेम रहती। और अगर आपकी अप टू 5 करोड़ तक है तो पहले 15 दिन के लिए ड्यू डेट के बाद कोई भी इंटरेस्ट नहीं पड़ेगा। तो please make sure guys, due date की कट ऑफ डेट से परेशान नहीं होना है। GSTR 3B की ड्यू डेट को नहीं बढ़ाया गया, सिर्फ लेट फीस के वेवर के लिए बढ़ाया गया है। One point. Second point, cut off date वहां पे 28 क्यों आ रहा है? क्योंकि वहां पर आईएफएफ की डेट को बढ़ाया गया, इसलिए वहां पे कट ऑफ डेट आ रही है और रूल 36 को रिलैक्स किया है। तो वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक करके कमेंट बॉक्स में पूछना कि आपको कोई डाउट है तो, तो प्लीज लाइक करके आगे शेयर करो। Till then thank you very much, have a nice day, bye, take care.